नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आरपी। स्वागत है आपका इंडिया स्पेशल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप घर बैठे कैसे मिनटों में ट्रेन टिकट ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग ऑनलाइन टिकट बुक करते होंगे, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ट्रेन टिकट बुक नहीं कर पाते होंगे, या तो वो लंबी लाइन में लगते होंगे या फिर किसी और से टिकट बुक कराते होंगे। तो दोस्तों, जो लोग अभी तक ट्रेन टिकट बुक करना ऑनलाइन नहीं जानते हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो खास तौर से है, तो उन लोगों को ये वीडियो ध्यान से ज़रूर देखना चाहिए। दोस्तों, आज हम आपको मिनटों में ऑनलाइन टिकट कैसे बुक कर सकते हैं, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप घर बैठे ऑनलाइन ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। बस आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। इसके बाद आप खुद ही अपने मोबाइल से ऑनलाइन ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, एक टाइम था जब ट्रेन की टिकट बुक करने के लिए लोगों को रेलवे स्टेशन पर घंटों लाइन में खड़ा रहना पड़ता था या फिर एजेंट को ज़्यादा पैसे देकर टिकट बुक करवानी पड़ती थी। लेकिन ये तरीका पुराना हो गया क्योंकि तकनीक ने इसे बेहद ही आसान बना दिया है। अब आप घर बैठे चंद मिनटों में कहीं के लिए भी ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। जहां पहले इसके लिए लैपटॉप या डेस्कटॉप का इस्तेमाल किया जाता था, वहीं अब आप अपने स्मार्टफोन से घर बैठे मिनटों में ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, यहां हम आपको स्मार्टफोन की मदद से ऑनलाइन ट्रेन टिकट बुक करने की स्टेप बाय स्टेप जानकारी दे रहे हैं। आप अपने मोबाइल को ओपन कर लीजिए और मोबाइल में सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और आप सर्च कीजिए IRCTC रेल कनेक्ट। दोस्तों, हमारे मोबाइल में तो ये पहले से ही इंस्टॉल है, जिस वजह से IRCTC रेल कनेक्ट आ रहा है और ओपन भी बता रहा है। आप सबसे पहले इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे ही आप इंस्टॉल करेंगे, इसके बाद आपको ओपन करना है, इसको आप ओपन कर लीजिए। दोस्तों, इसके बाद आपसे ये जो कोविड नाइन्टीन है यानी कोरोना वायरस की जो सूचना है वो आ रही है, इसको आप ओके कर दीजिए। इसके बाद आपसे ये लॉगिन भी है, अगर आप सबसे पहले इंस्टॉल करेंगे तो लॉगिन करने के लिए पूछा जाएगा। दोस्तों, अगर आपके पास लॉगिन आईडी है तो ठीक है, अगर आपके पास लॉगिन आईडी नहीं है तो सबसे पहले आप रजिस्टर करें और एक आईडी बनाएं। रजिस्टर यूज़र, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद रजिस्टर करने का विकल्प ऐप में दिख जाएगा और आपको इसके लिए कुछ निजी जानकारी देनी होगी, जैसे नाम, उम्र और मेल आईडी। दोस्तों, ये कोई कंपनी का ऐप नहीं है, ये रेलवे का है, जिस वजह से आप कोई भी आपसे इन्फॉर्मेशन मांगता है ये तो आप इसमें दे सकते हैं। इसके लिए आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
दोस्तों, इसमें मेरी पहले से आईडी लॉगिन है, जिस वजह से नहीं तो आपको एक आईडी बनानी पड़ेगी। आईडी में आपके लिए, आपको इसके लिए कुछ निजी जानकारी देनी होगी, नाम, उम्र, मेल आईडी, मोबाइल नंबर, जो भी आपसे मांगेगा वो सारी डिटेल आप इस मोबाइल इसमें डाल दीजिए। दोस्तों, सबसे पहले आपने आईडी बना ली है, इसके बाद आपको एक पिन बनाना पड़ेगा फोर डिजिट का, चार अंकों का, तो आप इसे यहाँ एंटर कर देंगे। इसके बाद आप कैप्चा भरेंगे और सीधा लॉगिन करेंगे। जब आप ऐप को लॉगिन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस दिखेगा आपको, वेरीफाइंग यूजर, और इस तरह से आप पूरा डैशबोर्ड खुल जाएगा। अब आपको बताते हैं कैसे आप ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। इसके बाद आपको प्लान माई जर्नी पर क्लिक करना है। दोस्तों, अगर आप जैसे नई दिल्ली में हैं और आप कहीं भी जाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप कहाँ से कहाँ जाना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं दिल्ली में हूँ तो न्यू दिल्ली सेलेक्ट करूँगा और कहाँ जाना चाहता हूँ, कानपुर या फिर तो कानपुर सेलेक्ट कर लूँगा अगर मैं कानपुर जाना चाहता हूँ। इसके बाद आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए, किस तारीख को जाना चाहते हैं। जैसे आज 21 जनवरी है तो 21, 22, 23, 24, जिस भी डेट में, मान लीजिए मैं 29 जनवरी को जाना चाहता हूँ तो 29 जन जनवरी सेलेक्ट कर ली। इसके बाद सर्च ट्रेन, जिस भी ट्रेन में आपको जाना है तो बहुत सारी ट्रेन यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। जिस ट्रेन में भी आपको ठीक लगता है आपके टाइम के हिसाब से, डेट के हिसाब से, उस ट्रेन में आप जा सकते हैं। देखिए ट्रेन सर्च हो रही हैं, जैसे ही ये ट्रेन ओपन हो जाएंगी, जिस ट्रेन में भी आपको जाना है उस ट्रेन पर आप क्लिक कीजिए। दोस्तों, जैसे ही आप ट्रेन सर्च करेंगे तो बहुत सारी ट्रेन आपको दिख जाएंगी। जैसे ही मैंने आपको दोस्तों जैसे ही आप ट्रेन सर्च करेंगे तो बहुत सारी ट्रेन आपको दिख जाएंगी। जिस ट्रेन में भी आप जाना चाहते हैं उस ट्रेन में आप टिकट बुक कर सकते हैं। जैसे M U B festival special, इसमें आप जाना चाहते हैं तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो किराया है, फेयर है, वो आपको दिखने लगेगा। ये शो हो रहा है एक सौ पचानवे रुपये फेयर, और पैसेंजर डिटेल पर क्लिक करके इसे आप बुक कर सकते हैं। मान लीजिए आप इस ट्रेन में जाना चाहते हैं तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको जो फेयर है, किराया है, वो दिखने लगेगा। इसके बाद आप जो स्वास्थ्य एडवाइजरी है, जो निर्देश हैं, वो उसको, उसको आप I agree कर लीजिए। इसके बाद आपसे आपकी डिटेल मांगेगा। यदि मान लीजिए आपका नाम, सबसे पहले आप अपना नाम डालिए। मान लीजिए आपका नाम अंकित है तो आप नाम डाल लीजिए अंकित। जो भी आपकी एज है पच्चीस अट्ठाईस, जो भी आपकी एज है एज डाल लीजिए। मेल फीमेल और बर्थ सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आप ऐड पैसेंजर पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप अकेले हैं तो आप, आप अपना ही नाम डालिए। अगर आप दो तीन लोग हैं, जितने लोग भी जाना चाहते हैं, तो बारी बारी से आप अपना ऐड न्यू करके सबकी डिटेल डाल दीजिए, एज, नाम। इसके बाद मोबाइल नंबर डाल दीजिए। अगर आप इसके बाद आपको डेस्टिनेशन एड्रेस जरूर डालना है। दोस्तों, पहले डेस्टिनेशन एड्रेस की कोई आवश्यकता नहीं होती थी, लेकिन आजकल जो ट्रेन टिकट बुक हो रही हैं उसमें डेस्टिनेशन एड्रेस डालना ज़रूरी होता है।
या यानी आप जहाँ जा रहे हैं वहाँ का एड्रेस, मान लीजिए आप जैसे कानपुर उतरते हैं तो कानपुर का आपको एड्रेस डालना पड़ेगा, पिन कोड, हाँ पूरा एड्रेस डालना पड़ेगा, city, pin code, post office, ये सारी चीज़ें डालनी पड़ेंगी। इसके बाद अंतिम है पेमेंट। इसके बाद पेमेंट करने के बाद आपकी टिकट बुक हो जाएगी। दोस्तों अगर आप फ़ोनपे, गूगल पे या फिर क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस पर क्लिक कर दीजिए, या फिर आप भीम यूपीआई से ही करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर दीजिए। इसमें कन्वेंस फ़ी दस रुपया प्लस जीएसटी, ये भीम यूपीआई का चार्जेस है। और अगर आप क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से करते हैं तो कन्वेंस फ़ी पंद्रह रुपया प्लस जीएसटी लगेगा। Do you want to take travel insurance forty nine per person, तो ये अगर आप इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो उनचास पैसा है, अगर नहीं तो नो कर देंगे। दोस्तों इसके बाद अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके बाद रिव्यू जर्नी डिटेल, अब आपको पेमेंट करना है। अगर आप मान लीजिए यूपीआई से करते हैं तो यूपीआई वाला मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो कार्ड की डिटेल डालनी पड़ेगी। और जैसे ही आपका पेमेंट जाएगा तुरंत आपको टिकट शो हो जाएगी, उसका आप सेव कर सकते हैं या फिर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही, मुलाकात जल्द होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया दोस्तों।